अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Lesson number 23 Urbanization and rural urban migration. इसका पहला टॉपिक है रोल ऑफ सिटीज़। ये चैप्टर इंतहाई आसान है। तो Urbanization और डेवलपमेंट का आपस में एक स्ट्रांग एसोसिएशन है। मतलब ये है कि जहाँ पे सिटीज़ हो तो वहाँ पे इकोनॉमिक डेवलपमेंट ज़्यादा होता है। Cities are formed because they provide cost advantages to producer and consumer. Cities में ये होता है कि प्रोड्यूसर और कंज्यूमर्स को कास्ट एडवांटेज मिलता है। वहाँ पे करीब करीब मार्केट होता है और फर्म्स होते हैं, तो ट्रांसपोर्टेशन का इतना कास्ट नहीं होता, तो लोगों को सस्ते दामों अशिया मिलते हैं। इसको हम एग्लोमरेशन इकानमी भी कहते हैं इस चीज़ को। एग्लोमरेशन का मतलब है क्लस्टर, यानी इकट्ठा होना। तो जब एक इलाके में एक कारखाना काम शुरू करता है, फिर दूसरा, फिर तीसरा, तो आसपास दीगर इन्वेस्टर वहाँ पे कारखाने शुरू करते हैं, तो गवर्नमेंट भी उनको इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है, टैक्स एग्जम्पशन और दीगर फैसिलिटीज़ उनको प्रोवाइड करते हैं, तो वो उस इलाके में डेवलपमेंट होता है। इसको एग्लोमरेशन इकानमी कहते हैं। एग्लोमरेशन इकानमी की टू फॉर्म्स है, एक Urbanization इकानमी है और दूसरा लोकलाइजेशन इकानमी। Urbanization इकानमी क्या है? Urbanization economies are effect associated with the general growth of a concentrated geographic region. एक जियोग्राफिक रीजन है वो काफ़ी कंसनट्रेटेड है, वहाँ पे एक कारखाना काम शुरू करता है, दूसरा कारखाना, फिर तीसरा, गवर्नमेंट उनको फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करती है, तो दीगर इन्वेस्टर भी वहाँ पे कारखाने लगाते हैं, तो ये एक इकनॉमिक जोन बनता है, इसको Urbanization इकानमी कहते हैं। दूसरा टर्म है लोकलाइजेशन इकानमी। ये भी एग्लोमरेशन इकानमी का एक दूसरा फॉर्म है। Localization economies are effect captured by particular sector of the economy such as finance या automobile as they grow within an area. अब देख ले, एक ऑटोमोबाइल कंपनी ने काम शुरू किया तो वहाँ पे क्या होता है कि वहाँ पे एक दूसरा ऑटोमोबाइल कंपनी भी काम शुरू करता है, तीसरा। उसकी बुनियादी वजह ये होती है कि ऑलरेडी वहाँ पे नॉलेज होता है, स्किल लेबर मौजूद होती है, तो दूसरा अगर फर्म काम शुरू करे तो उनको पता होता है कि यहाँ पे फैसिलिटीज़ मौजूद है ऑलरेडी और यहाँ पे मैन पावर भी है, ह्यूमन रिसोर्सेज मौजूद है, अगर मैं यहाँ पे भी काम शुरू करूँ तो स्किल लेबर मुझे आसानी के साथ मिलते हैं, तो इसको लोकलाइजेशन इकानमी कहते हैं। अब अगर यहाँ फॉर एग्जांपल एक ऑटोमोबाइल कंपनी से कारखाने हैं, फर्म से काम करते हैं, तो अगर आप वहाँ पे स्पेयर पार्ट्स का काम शुरू करें तो आपके पास ऑलरेडी डिमांड मौजूद है, तो आप आसानी के साथ ग्रो करेंगे। इसको हम लोकलाइजेशन इकानमी कहते हैं। फिर लोकलाइजेशन इकानमी के टू फॉर्म्स है, एक बैकवर्ड लिंकेज और दूसरा फॉरवर्ड लिंकेज है। पहले हम फॉरवर्ड लिंकेज की बात करें। जब ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट सिग्निफिकेंट हो, सपोज करें आपने मार्बल का कारखाना लगाया, तो ज़ाहिर बात है कि जो अड़ोस पड़ोस में लोग हैं तो वो आप ही से मार्बल ख़रीदेंगे। वजह यह है कि करीब है, उन पे ट्रांसपोर्टेशन कास्ट कम आएगा। अगर वो आपसे ख़रीदना नहीं चाहेंगे और दूसरे फर्म से ख़रीदेंगे तो वो दूर होगा, ज़ाहिर बात है कि उन पर किराया भी ज़्यादा आएगा। तो किराए से बचने के लिए क्योंकि वहाँ पे आबादी ज़्यादा है तो आपको डिमांड ज़्यादा होगा आपके प्रोडक्ट का। तो इसको हम फॉरवर्ड लिंकेज कहते हैं। दूसरा वो बैकवर्ड लिंकेज है। बैकवर्ड लिंकेज का मतलब ये है कि आपने उन इलाकों में कारखाना लगाया, मार्बल फैक्ट्री सपोज़ करें, और वहाँ पे ऑलरेडी मार्बल फैक्ट्रीज मौजूद है, तो आपके लिए मसला नहीं होगा कि मेरे लिए स्किल लेबर कहाँ से मैं उसको उसकी सर्विसेज को अवेल करूँगा। क्योंकि उन इलाकों में वो लोग रहते हैं जिनके पास ये स्किल है, तो आपको ह्यूमन रिसोर्स का मसला नहीं होगा, स्किल लेबर का मसला नहीं होगा। तो ये बैकवर्ड लिंकेज है। तो ये लोकलाइजेशन इफेक्ट्स का एक टाइप है। अच्छा तो एक इसका ये फ़ायदा है कि जो स्किल लेबर है उनको जॉब मिलती है और आपको जो स्किल लेबर है उनको रिक्रूट करना आसान होगा। Urbanization इकानमी और लोकलाइजेशन इकानमी की बात हमने की। अब इंडस्ट्रियल डिस्ट्रिक्ट यानी सिटी की बात करें, सिटी क्या है? एक ऐसे एरिया जहाँ पे आबादी ज़्यादा हो। इकनॉमिक्स में जब आप इसको डिपेंड करते हैं तो फिर place that contains a set of closely related activities. City वो एरिया होता है जहाँ पे क्लोजली रिलेटेड एक्टिविटीज़ होते हैं, यानी अर्बन एक्टिविटीज़। तो इकनॉमिक जोन, इंडस्ट्रियल डिस्ट्रिक्ट या क्लस्टर, जब एक कारखाना काम शुरू करता है उसको देखकर दीगर कारखाने वजूद में आते हैं, इस्टेब्लिश होते हैं, तो ये एक इंडस्ट्रियल डिस्ट्रिक्ट वजूद में आ जाता है। तो इसका ये फ़ायदा होता है कि यहाँ पे लर्निंग आसानी के साथ होता है। एक शख्स एक फर्म में काम करता है, वहाँ से उनको वो स्किल सीखता है, फिर दूसरे फर्म में। तो इसी तरह आपस में लोग एक दूसरे के साथ वो फॉर्मल तरीके से या इनफॉर्मल तरीके से अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करता है और लोगों का स्किल वो ग्रो होता है। तो इसका एक ये ये एक बुनियादी फ़ायदा है। दूसरा फ़ायदा ये होता है कि चूँकि इंडस्ट्रियल डिस्ट्रिक्ट्स में आबादी ज़्यादा होती है और <clears throat> लोगों के पास स्किल होता है, तो मुख्तलिफ़ कारखाने वजूद में आते हैं, तो उनको एक कारखाने का आउटपुट दूसरे कारखाने का इनपुट होता है। तो आसानी के साथ थोड़े ट्रांसपोर्टेशन कास्ट की मदद से उनको वो चीज़ अवेल होती है, उनसे वो फ़ायदा मिलता है। अच्छा, तीसरा फ़ायदा ये होता है कि सिटीज़ में आबादी ज़्यादा होती है तो कंज्यूमर्स भी ज़्यादा होते हैं, तो इसी वजह से इन कारखानों का डिमांड, उनके प्रोडक्ट का डिमांड भी ज़्यादा होता है। तो ये इंडस्ट्रियल डिस्ट्रिक्ट है। सोशल कैपिटल की बात करें, सोशल कैपिटल की अगर हम आसान डिफिनीशन करें, social capital is a trusting relationship that allow you to support one another. आसान डिफिनीशन ये है कि सोशल कैपिटल एक एतमाद का ताल्लुक है जिसकी वजह से आप एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल, आपको एक कंप्यूटर लैपटॉप की ज़रूरत है, आपने एक दोस्त को फ़ोन किया, उसने आपको लैपटॉप भेज दिया, ये एक सोशल कैपिटल है। बाज़ लोगों का सोशल कैपिटल ज़्यादा होता है, बाज़ कम। तो ये इसकी डिफिनेशन उन्होंने काफ़ी डिटेल में की है, लेकिन सिंपल अगर मैं इसको डिफाइन करूँ, social capital is a trusting relationship that allow you to support one another, बस।
ये एक फ्यूचर कोऑपरेटिव बिहेवियर की एक्सपेक्टेशन को रेस करता है। इमरजेंस ऑफ इंडस्ट्रियल डिस्ट्रिक्ट या क्लस्टर इन चाइना। अगर हम इंडस्ट्रियल डिस्ट्रिक्ट या क्लस्टर की तारीख पढ़े चाइना में तो 1980 की दहाई से पहले चाइना में जो इंडस्ट्री था वो नेशनलाइज था, स्टेट ओन था और मिलिट्री डिफेंस मिलिट्री डिफेंस के लिए मुख्तलिफ जियोग्राफी में फैक्ट्रीज लगाए गए थे और स्पेशल इकनॉमिक जोन्स थे जैसा कि शेंजन्स था। तो इसका बुनियादी मकसद ये था कि जो फॉरेन इन्वेस्टर्स है उनको अट्रैक्ट करे और डोमेस्टिक फर्म्स थे, domestic firms sold input to them but not as cluster. जो डोमेस्टिक फर्म्स थे वो उनको इनपुट सोल्ड करते थे, उन पे फरोख्त करते थे, वो आउटपुट प्रोड्यूस करते थे, लेकिन ये यहाँ पे क्लस्टर नहीं था। एक कारखाना एक इलाके में मौजूद है, दूसरा कारखाना दूसरे इलाके में, तीसरा। फिर क्या हुआ, फिर टाउनशिप और विलेज इंटरप्राइजेज वजूद में आए और उन्होंने लोकल गवर्नमेंट्स के आउटसाइड काम शुरू कर दिया और वो उसके but vaguely own by them, उनकी मिल्कियत थी लेकिन पूरी मिल्कियत नहीं थी। तो उन्होंने काफ़ी एक्टिविटी शुरू की। फिर वहाँ पे प्राइवेटाइजेशन का कंसेप्ट थोड़ा बहुत वहाँ वजूद में आया। तो 1990s में वो जो टाउनशिप और विलेज इंटरप्राइजेस थे वो प्राइवेटाइज हुए और उनके कंपेटिटर्स वजूद में आए। तो क्या हुआ कि एक कारखाना लगा, फिर दूसरा कारखाना, फिर तीसरा फर्म्स ने काम शुरू किया। तो काफ़ी फर्म्स एक ही जगह पे काम शुरू किया, इससे क्लस्टर वजूद में आया, इंडस्ट्रियल डिस्ट्रिक्ट्स। तो ये आ, हमने सिर्फ इंडस्ट्रियल डिस्ट्रिक्ट की जो हिस्ट्री है, इमरजेंस है चाइना में, इसकी थोड़ी वजाहत की। कंजेस्चन कास्ट क्या है? An action taken by one agent that decreases the incentive for other agent to take similar action. ये कंप्लीमेंट्री का कंप्लीमेंटरिटी का अपोजिट है। कंजेशन एक्शन ये है कि जब एक एजेंट एक एक्शन लेता है तो वो दूसरे एजेंट के लिए वो इंसेंटिव डिक्रीज करता है कि वो ये एक्शन ना ले, इसको कंजेस्चन कॉस्ट कहते हैं। कंजेस्चन प्राइसिंग के अगर हम एग्जांपल ले लें कि आप इलेक्ट्रिसिटी इस्तेमाल करते हैं, जो जो आप इलेक्ट्रिसिटी के इस्तेमाल में इजाफा करते हैं तो पर यूनिट आपका कीमत हाई हो जाता है, तो इसको हम कंजेस्चन प्राइसिंग कहते हैं। The urban जाइंटिज्म प्रॉब्लम। इससे पहले हम डेवलपिंग कंट्रीज़ की वजाहत करें कि अमूमन डेवलपिंग कंट्रीज़ किसी न किसी मुल्क के कॉलोनी रह चुके हैं। फॉर एग्जांपल पाकिस्तान और इंडिया बांग्लादेश की बात करें तो ये बरतानिया का कॉलोनी था, कॉलोनी था, यहाँ पे बरतानिया की हुकूमत थी। तो उन्होंने यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क्स लगाए, यानी सड़कें लगाई और इसी तरह रेल का निज़ाम उन्होंने मुतारिफ़ किया। लेकिन जो डिफरेंट स्कूल वाले हैं वो उनको ड्रेनेज सिस्टम से कंपेयर करते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो उन्होंने सड़कें बनाई, रेलगाड़ियाँ, रेल की सहूलत प्रोवाइड की, तो इसका बुनियादी मकसद ये था कि यहाँ से जो रिसोर्सेज हैं वो बरतानिया ले जाए। सो Emphasizing ease of extraction of the country's natural resources उनका मकसद ये नहीं था कि इन लोगों को ट्रांसपोर्ट की सहूलत प्रोवाइड करे, बल्कि उनका बुनियादी मकसद ये था कि यहाँ पे जो नेचुरल रिसोर्सेज है, उनको एक्सट्रैक्ट करे, अपने मुल्क ले जाए। तो इस सिस्टम को उन्होंने हब एंड स्पोक सिस्टम कहा। अमूमन जो कैपिटल सिटी था, अहम सिटी था, वो साहिल के जो समंदर के साहिल है उसके करीब होता या मुल्क के इंटीरियर में होता, वो उसको हब कहा जाता था। दूसरी बात ये नोट करें कि वहाँ जो हब सिटी था, कैपिटल सिटी था, उसमें आर्मीज़ रहते थे। तो जब किसी गांव में बगावत होता तो इन रूट्स को, इन ट्रांसपोर्टेशन रूट्स को सिर्फ उन बगावत को कुचल कुचलने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। अच्छा, फिर जो सिटीज़ वजूद में आए तो लोगों की लोगों का मकसद ये था कि वो वहाँ पे माइग्रेट करे और ताकि उनको बेटर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी मिले और उनका जो लाइफ का स्टैंडर्ड है वो हाई हो जाए। तो ज़्यादा लोगों ने rural एरिया से माइग्रेशन शुरू की अर्बन एरियाज़ में, लेकिन जब वह वहाँ पे चले गए तो ज़्यादा लोगों ने एम्प्लॉयमेंट हासिल की, उनको रोज़गार मिला, लेकिन अक्सर लोग वो इस रोज़गार से महरूम हुए। वजह यह है कि उनका उनके पास स्किल था, एजुकेशन था, तो अपनी तालीम की बुनियाद पे, अपनी स्किल की बुनियाद पे उनको एजुकेशन की बुनियाद पे वो रोज़गार ना मिले। सो वो could end up in disaster, वो मज़ीद मुश्किलात के शिकार हुए। फर्स्ट सिटी बायस, ये टॉपिक इंतहाई आसान है। The country largest, for example आप पाकिस्तान में एग्जांपल ले लें कि पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा मुल्क है वो कराची है और 2017 के मरदमशुमारी के मुताबिक उसकी जो आबादी है एक करोड़ उनचास लाख सोलह हज़ार चार सौ छप्पन अफराद पर मुश्तमिल ये सिटी था। दीगर जो सिटीज़ है, दूसरा सिटी लाहौर है, इस तरह फैसलाबाद, दीगर छोटे छोटे शहर है, सियालकोट है, पेशावर है, मर्दान है, वगैरह वगैरह, इस्लामाबाद है। तो फर्स्ट सिटी बायस का मतलब ये है कि गवर्नमेंट ज़्यादा तवज्जो बड़े सिटी पे दे, उनको ज़्यादा पैसा दे, उनको ज़्यादा रिसोर्सेज प्रोवाइड करे, तो उसको फर्स्ट सिटी बायस कहलाता है। तो इसका नुकसान ये होता है कि जो बड़ा शहर होता है वो ग्रो करना शुरू होता है, शुरू करना होता है, उसको काफ़ी रिसोर्सेज मिलते हैं और दीगर शहर वो इग्नोर किए जाते हैं। सो the country largest या first place city receive a disproportionate disproportionately large share of public investment and incentive for private investment in relation to the country's second largest uh, city and other smaller cities. यानी स्मॉलर सिटीज़ के मुकाबले में जो सबसे बड़ा सिटी होता है उनको गवर्नमेंट ज़्यादा रिसोर्सेज प्रोवाइड प्रोवाइड करते हैं, इससे ये ये सिटी काफ़ी ग्रो करता है। तो इसका नतीजा क्या होता है, the first city receive a disproportionately and inefficiently large share of population and economic activity. तो फिर लोग ऐसा करते हैं कि जहाँ पे गवर्नमेंट ज़्यादा रिसोर्सेज प्रोवाइड करे तो लोग वहाँ पे माइग्रेशन करते हैं। यही वजह है कि कराची में पाकिस्तान के हर शहर से, हर कोने से, हर सूबे से वहाँ लोग माइग्रेशन करते हैं, वहाँ पे जाकर वहाँ पे रोज़गार की तलाश में चले जाते हैं। तो एक इसका नुकसान ये होता है कि वहाँ पे आबादी काफ़ी बढ़ जाती है।
तो यहाँ पे उन्होंने एक टेबल शो किया है। अगर हम कनाडा की एग्जांपल ले लें कि कनाडा का जो सबसे बड़ा शहर है टोरंटो, वहाँ पे आबादी पाँच हज़ार पैंतीस मिलियन है और इसका दूसरा शहर है मॉन्ट्रियल, वो तीन हज़ार छः सौ तीन, तो काफ़ी फ़र्क है आबादी में। अच्छा पीरो में देख ले, पीरो का जो लेमा शहर है आठ सौ आठ हज़ार इक्यासी मिलियन है और इसका जो दूसरा शहर है एरिक्विपा वो zero point seven three two. तो आप देख ले काफ़ी गैप है आबादी में, एक का आठ हज़ार इक्यासी मिलियन है, दूसरा का zero point seven three two million है। तो अब अगर हम थाईलैंड की बात करें तो थाईलैंड का जो बैंकॉक शहर है उसकी आबादी बीस गुना सेकंड सिटी से हायर है। पाकिस्तान में इतना गैप नहीं कराची और लाहौर में। कराची की आबादी एक करोड़ उनचास लाख है, जबकि लाहौर की आबादी एक करोड़ बारह लाख है मरदमशुमारी के मुकाबले में, मुताबिक दो हज़ार सत्रह के मरदमशुमारी के मुताबिक में। फिलीपीन की अगर एग्जांपल ले ले तो वहाँ पे मनीला जो सिटी है वो सेकंड सिटी से सेवन टाइम्स उसकी आबादी ज़्यादा है। इस तरह कांगो दीगर urban giantism. For example आप कराची को ले लें कि इसकी आबादी में इतना इजाफा हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, इसकी क्या वजूहात है। तो अर्बन जाइंटिज्म की काजेज़ को हम वन बाय वन समझने की कोशिश करें। तकरीबन छः सात उसके काजेज़ है। एक है hub and spoke transportation system, ये एक अहम काज है कि जो अहम पहला सिटी होता है फर्स्ट सिटी कराची को ले ले, ये हब होता है। यहाँ दीगर ममालिक से दरामदात आते हैं और फिर यहाँ से पूरे मुल्क में डिस्ट्रीब्यूट होता है, कारखाने मौजूद होते हैं। तो इसी वजह से ये एक हब होता है। तो इसी बुनियाद पे ये अहम काज है इसके ग्रो करने का। दूसरा काज ये है कि location of the political capital in the largest city. अमूमन तमाम ममालिक में जो लार्जेस्ट सिटी है वहाँ पे ये पॉलिटिकल कैपिटल होता है। थर्ड, गवर्नमेंट का एक कल्चर होता है political culture of rent seeking. ये भी एक अहम काज है कि इसकी वजह से एक फर्स्ट सिटी की आबादी में इजाफा होता है। Political culture of rent seeking ये है कि जब एक गवर्नमेंट मौजूदा कैपिटल से वेल्थ जनरेट करना शुरू करता है ज़्यादा से ज़्यादा, इसके मुकाबले में कि वो दीगर सोर्सेज भी लगा ले, दीगर रिसोर्सेज से वेल्थ हासिल करे और मज़ीद कैपिटल लगाने की बजाय वो मौजूदा कैपिटल से वेल्थ जनरेट करना शुरू करता है। तो इससे क्या होता है कि जो पहला जो सिटी होता है फर्स्ट सिटी, उस पर प्रेशर होता है, वहाँ में आबादी में इजाफा होते हैं। तो जब कैपिटल मार्केट फेल हो जाता है तो दीगर जो छोटे छोटे शहर है वो ग्रो करना शुरू नहीं करते। और दूसरी बात यह है कि दीगर सिटीज़ वो वजूद में नहीं आते। तो तीसरी बुनियादी वजह यह है कि political culture of rent seeking. चौथा वजह यह है कि जो पॉलिटिकल इकानमी है इसका अनफॉर्चुनेट कंसिक्वेंस ये होता है कि जो फर्स्ट सिटी है उस पर प्रेशर पड़ता है।
और एक बुनियादी वजह ये हो सकता है इम्पोर्ट सब्सटीट्यूशन इंडस्ट्रियलाइजेशन। अच्छा ये क्या है? जब आप एक दूसरे मुल्क से दरामदात उस पर पाबंदी लगाते हैं, इस मकसद के लिए कि जो पस सिटी में कारखाने हैं वो ग्रो करे, उनके प्रोडक्ट्स वो अपने वतन में इस्तेमाल हो, तो उसका क्या असर निकलता है? इसका असर यही होता है कि वहाँ पे जो फर्म्स है वो उसके प्रोडक्ट की डिमांड में इजाफ़ा होता है, लोग वहाँ पे जॉब की गरज से जाते हैं, दीगर इन्वेस्टर वहाँ आते हैं और फर्म्स और कारखाने लगाते हैं। तो इससे ये होता है कि एक इकनॉमिक एक्टिविटी वहाँ पे इसमें इजाफ़ा होता है और दूसरा ये नुकसान होता है कि वहाँ पे लोग लोगों की आबादी बढ़ जाती है, माइग्रेशन बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो फिर इसको देखकर दीगर फर्म्स भी अपना काम शुरू करते हैं और लोगों का माइग्रेशन वो जारी रहता है। तो ओवरऑल उस सिटी की आबादी में इजाफ़ा होता है। इसका अगर हम ये करें कि गवर्नमेंट ट्रेड बैरियर्स को ख़त्म करे तो कंजेस्टन कंजेस्टन कास्ट कंजेस्टन कास्ट को कम करने के लिए लोग क्या करेंगे, वो दीगर शहरों में कारखाने शुरू करेंगे। तो इससे ये होगा कि जो दीगर छोटे छोटे शहर हैं उसकी आबादी में इजाफ़ा होगा। तो एक ये है कि ट्रेड बैरियर को ख़त्म किया जाए। तो ट्रेड बैरियर के ख़ात्मे से दीगर जो छोटे छोटे शहर है वो उसमें इजाफ़ा होगा और बड़े शहर में पे प्रेशर कम हो जाएगा। एक और वजह पॉलिटिकल वजह भी हो सकती है। एक आप यहाँ पे देख लें कि जो कि डिक्टेटर्स होते हैं वो ज़्यादातर बड़े सिटीज़ पे तवज्जो देते हैं ताकि वहाँ पे पॉलिटिकल अनरेस्ट ना हो। कराची देख ले कि वहाँ पे गवर्नमेंट की ये ख्वाहिश होती है कि वहाँ पे अमन अमान हो, तो अमन अमान के लिए वो क्या करते हैं, वहाँ पे ज़्यादा रिसोर्सेज वो एलोकेट करते हैं वहाँ पे। तो ये दुनिया में आपने देख ले कि जहाँ पे लार्ज सिटी होते हैं तो स्टेबल डेमोक्रेसी में ज़्यादातर आबादी जो लार्ज सिटी में होती है वो ट्वेंटी थ्री होती है परसेंट, अनस्टेबल डेमोक्रेसी में thirty five percent, stable dictatorship में थर्टी परसेंट और अनस्टेबल डिक्टेटरशिप में थर्टी सेवन परसेंट। अब यहाँ पे देख ले कि अर्बन कंसंट्रेशन की एग्जांपल, तो ज़्यादा ज़ाहिर बात है जहाँ पे अनस्टेबल अनस्टेबल डिक्टेटर होगा तो वो कोशिश करेगा कि जो सिटीज़ लार्ज सिटीज़ है वहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा है तो उन लोगों को मुतमईन करने के लिए वो वहाँ पे रिसोर्सेज ज़्यादा से ज़्यादा एलोकेट करेगा। जब वो ज़्यादा से ज़्यादा रिसोर्सेज एलोकेट करेगा तो लोग वहाँ पे खुशहाल होंगे और वहाँ जब लोग देखेंगे कि वहाँ पे ज़्यादा जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ है, कारोबार के लिए अच्छे मौक़े हैं, तो क्या होगा, लोग वहाँ हिजरत करना शुरू करते हैं। तो इससे ये होता है कि उन सिटीज़ पे मज़ीद प्रेशर पड़ता है। तो ये डिक्टेटरशिप का, अनस्टेबल डिक्टेटरशिप का भी एक वजह है कि इससे जो पस सिटी है इसकी आबादी में इजाफ़ा होता है। और ये बात भी नोट करें कि जहाँ पे जायंट सिटीज़ होते हैं वहाँ पे डेमोक्रेटिक सिस्टम ज़्यादा देर नहीं चलता और बार बार मार्शल लॉ की हुकूमतें आ जाती है, फ़ौजी हुकूमतें आती है। ये अर्बन इनफॉर्मल सेक्टर, इससे पहले हमने लेक्चर नंबर थ्री में, लेसन नंबर थ्री में पढ़ा था कि एक मुल्क में दो सेक्टर्स होते हैं, एक मॉडर्न सेक्टर इंडस्ट्रियल सेक्टर, दूसरा रूरल सेक्टर ट्रेडिशनल सेक्टर या एग्रीकल्चर सेक्टर। तो जो लोग ज़राअत से वाबस्ता होते हैं उनकी तनख्वाहें कम होती है और जो मॉडर्न सेक्टर से वाबस्ता होते हैं तो उनकी तनख्वाह ज़्यादा होती है। आप जब एक सिटी में जाते हैं तो वहाँ पे दो सेक्टर्स होते हैं, फॉर्मल सेक्टर और इनफॉर्मल सेक्टर। इसकी हम वजाहत करें। फॉर्मल सेक्टर वो होता है जैसा कि गवर्नमेंट इदारे हैं, हेल्थ है, एजुकेशन से रिलेटेड जो ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ पे जो लोग मुलाजिमत मुलाजिमतें करते हैं उनकी तनख्वाहें होती है, उनको पेंशन मिलता है, उनका अपना यूनियन होता है, लेबर यूनियन होते हैं, टीचर्स के यूनियन होते हैं, तो उनको मराआत मिलते हैं। इसके मुकाबले में इनफॉर्मल सेक्टर वो सेक्टर होता है जहाँ पे लोग कंस्ट्रक्शन से वाबस्ता होते हैं, दिहाड़ी करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड होते हैं, रेहड़ी वाले लोग होते हैं या चाइल्ड लेबर या जो घरों में जो ख़वातीन काम करती है उनको बहुत थोड़ा पैसा मिलता है। तो ये इनफॉर्मल सेक्टर होते हैं। ऐसे लोगों को ना पेंशन मिलता है, ना दीगर फैसिलिटीज़ उनको प्रोवाइड होती है, ना सोशल सिक्योरिटी फ़ंड उनको मिलता है। तो ये इनफॉर्मल सेक्टर होता है। जिन लोगों को जॉब नहीं मिलता तो अमूमन ये जो अफ़गानिस्तान से लोग आए हैं माइग्रेशन करके तो कंस्ट्रक्शन से वाबस्ता है, इस तरह रास्तों में वो चीज़ें बेचते हैं और उनका जो ट्रेड होता है वो छोटे छोटे कारोबार करते हैं, सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। उनका जो जॉब होता है वो काफ़ी लेबर इंटेंसिव होता है। तो जो कंस्ट्रक्शन में तरखान होते हैं, जो मज़दूर होते हैं, तो ये ये मसला होता है कि इन लोगों का जो तनख्वाह होता है वो कभी कम होता है और कभी उनका काम होता है, कभी नहीं होता। रेहड़ी वाले, तो ये इनफॉर्मल सेक्टर, इसको इनफॉर्मल सेक्टर कहा जाता है। तो कारखानों जो सिटीज़ होते हैं वहाँ पे फॉर्मल सेक्टर भी होता है और इनफॉर्मल सेक्टर भी होता है। यहाँ मैंने आपको उनकी वजाहत की, यही चीज़ें आप पढ़े, इंतहाई आसान है। अच्छा, इनफॉर्मल सेक्टर ये डेवलपिंग कंट्रीज़ में अहम रोल प्ले करता है। तकरीबन half of the employed urban population work in the informal sector. का जो अर्बन पीपल है जो शहरों में रह रहे हैं, तकरीबन पचास परसेंट वो इनफॉर्मल सेक्टर से वाबस्ता है। थोड़े छोटा सा दुकान उन्होंने कारोबार शुरू किया है या रेहड़ी लगाई है या दीगर जो सर्विसेज और छोटे छोटे काम करते हैं, इससे वो अपने लिए रोज़ी कमाते हैं। तकरीबन तीस परसेंट से लेकर सत्तर परसेंट जो एम्प्लॉयमेंट्स है वो इनफॉर्मल सेक्टर्स में मौजूद है। और अगर इंडिया की अगर हम बात करें तो अर्बन इनफॉर्मल सेक्टर वो कंप्राइजेस अट्ठाईस इशारिया पाँच percent of employment in Calcutta. Calcutta शहर में अट्ठाईस इशारिया पाँच परसेंट जो रोज़गार है वो इनफॉर्मल सेक्टर प्रोवाइड करता है। अहमदाबाद में चालीस परसेंट, मुंबई में उनचास परसेंट और चेन्नई में फिफ्टी थ्री परसेंट और दिल्ली में इकसठ परसेंट और बेंगलोर में पैंसठ परसेंट। अच्छा, अर्बन इनफॉर्मल सेक्टर के लिए गवर्नमेंट की क्या पॉलिसी होनी चाहिए?
जैसा कि हमें पता है कि रूरल सेक्टर में क्या होता है, लोगों को जो रोज़गार मिलता है उससे उनको बहुत कम तनख्वाह मिलती है, बहुत कम पैसा मिलता है। वही वजह ये है कि ये लोग वो गुर्बत के शिकार होते हैं, अंडर एम्प्लॉयमेंट के शिकार शिकार होते हैं और उनका जो लाइफ स्टैंडर्ड होता है वो काफ़ी कम होता है, हाई नहीं होता। और जो जो फार्मल सेक्टर से वो उससे जो वाबस्ता लोग हैं उनकी ज़िंदगी खुशहाल होती है, उनको तनख्वाह ज़्यादा मिलती है, वो पुरसुकून होते हैं इनफॉर्मल सेक्टर के मुकाबले में। लेकिन ये बात नोट करें कि फार्मल सेक्टर वो इनफॉर्मल सेक्टर्स पे डिपेंड करता है। इनफॉर्मल सेक्टर से उनको चीप इनपुट मिलता है और चीप वर्कर्स मिलते हैं, दिहाड़ीदार लोग उसे आसानी के साथ मिलते हैं। और इनफॉर्मल सेक्टर्स फिर फार्मल सेक्टर पे डिपेंड करता है अपने इनकम के लिए और ग्रोथ के लिए। अच्छा, ये बात नोट करें कि गवर्नमेंट क्या कर सकती है इनफॉर्मल सेक्टर्स के लिए। तो इनफॉर्मल सेक्टर वो अहम रोल प्ले करता है। जो लोग गरीब होते हैं उनको रोज़गार नहीं मिलता तो वो क्या करते हैं, वो रेहड़ी लगाते हैं, कंस्ट्रक्शन में काम करते हैं, छोटे मोटे कारोबार शुरू करते हैं, सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, इससे उनका गुजारा होता है। तो ये एक ट्रांजिशनल फेज़ होता है। लोगों को जब जॉब नहीं मिलता तो वो इनफॉर्मल सेक्टर्स वो ज्वाइन करते हैं, वहाँ छोटे मोटे कारोबार शुरू करते हैं और छोटे मोटे सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। तो इससे ये होता है कि उनका गुजारा हो जाता है। तो गवर्नमेंट को ये गवर्नमेंट का ये फ़र्ज़ बनता है कि फॉर्मल सेक्टर्स को ग्रो करे ताकि लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिले, रोज़गार के मौके बढ़े। तो इनफॉर्मल सेक्टर पे जो प्रेशर है वो कम हो जाएगा। ज़ाहिर बात है कि आबादी में इजाफ़ा हो रहा है, अगर लोगों को रोज़गार नहीं मिलेगा तो वो छोटे मोटे काम शुरू करेंगे, इनफॉर्मल सेक्टर से वाबस्ता हो जाएंगे। जब वो ज़्यादा लोग इनफॉर्मल सेक्टर से वाबस्ता हो जाएंगे तो इनफॉर्मल सेक्टर्स को सप्लाई का में इजाफ़ा होगा। तो ज़ाहिर बात है जब एक चीज़ के सप्लाई में इजाफ़ा हो जाता है तो उसकी वैल्यू में कमी वाक़ हो जाती है। तो जब लोग बहुत ज़्यादा लोग इनफॉर्मल सेक्टर से वाबस्ता होंगे तो उनके काम की इतनी अहमियत ना होगी, वो ज़्यादा काम करेंगे, उनको बहुत कम पैसा मिलेगा। Women in the informal sector. अच्छा, ये बात नोट करें कि अमूमन इनफॉर्मल सेक्टर में तीन किस्म के लोग होते हैं ज़्यादातर। एक वो जो हिजरत करके आए, देखिए पाकिस्तान में जो मुहाजिरीन ने हिजरत किया है वो ज़्यादातर इनफॉर्मल सेक्टर से वाबस्ता है। दूसरे चाइल्ड लेबर, जो बच्चे गरीब है वो इनफॉर्मल सेक्टर से वाबस्ता है, क्योंकि फॉर्मल सेक्टर में उनको मुलाजिमत नहीं दी जाती गवर्नमेंट की पाबंदियों की वजह से। थर्ड ख़वातीन है, स्पेशली वो ख़वातीन जो हिजरत करके आई है, जो गरीब ख़वातीन है, ज़्यादातर लोगों के घरों में काम करती है और बहुत ज़्यादा मेहनत करती है और उनकी मेहनत की एवज़ में उनको इतना मुआवजा मुआवजा नहीं मिलता। और इनफॉर्मल सेक्टर की जब हम मैंने बात की कि यहाँ पे सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स भी नहीं मिलते, उनका अपना ट्रेड यूनियन भी नहीं होता, लेबर यूनियन भी नहीं होता और उनका जो जॉब होता है वो अनस्टेबल जॉब होता है। एक दिन वो रोज़गार पे होते हैं, दूसरे दिन बेरोज़गार होते हैं। तो ये लोग काफ़ी माली मुश्किलात के शिकार होते हैं। तो हमारा अखलाकी, मजहबी और माशरती फ़र्ज़ बनता है कि इन लोगों को इज़्ज़त की निगाह से देख लें, उनकी उनकी हेल्प करें, माली मदद करें और उनको इतना इतनी तनख्वाह देनी चाहिए ताकि उनका गुजारा हो। तो women in the informal sector उसका काफ़ी कंट्रीब्यूशन है। माइग्रेशन एंड डेवलपमेंट अमूमन ऐसा होता है कि लोग गाँव छोड़कर शहरों में जाते हैं। तो इसको rural urban migration कहते हैं और ये इंतहाई इम्पॉर्टेंट है। इससे एक सिटी में इकनॉमिक डेवलपमेंट वाक़ होता है। लेकिन पाकिस्तान और दीगर जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है, ये यहाँ पे बड़ा मसला है। वजह यह है कि शहरों पे काफ़ी प्रेशर होता है। सिटीज़ के कैपेसिटी से ज़्यादा लोग वहाँ जाकर रोज़गार की तलाश में चले जाते हैं, जिसकी वजह से उन सिटीज़ पे प्रेशर पड़ता है। तो migration worsen rural urban structural imbalances in two direct ways in developing countries. एक वजह यह है कि सपोज़ करें कि एक सिटी में एक लाख मुलाजिमतों की गुंजाइश है और वहाँ पे लोग जाए मुलाजिमत की तलाश के लिए एक लाख पचास हज़ार तो ये पचास हज़ार ये सरप्लस लेबर होगा। तो ऑलरेडी ऑलरेडी पहले ही से अर्बन में शहरों में लोग रह रहे हैं, उनको भी जॉब की ज़रूरत है और अब यहाँ देहात से लोग जाकर सिटीज़ जाएंगे और जॉब की तलाश में तो ज़ाहिर बात है कि लेबर की सप्लाई में इजाफ़ा होगा। तो एक मसला तो ये होगा। दूसरा अगर हम जॉब क्रिएशन की बात करें कि पचास हज़ार अफराद के लिए जॉब क्रिएट करना इंतहाई मुश्किल होगा सिटीज़ में। वजह यह है कि वहाँ पे कारखाने लगाने पड़ेंगे। तो जब कारखाने लगाने पड़ेंगे तो ज़्यादा कैपिटल कैपिटल की ज़रूरत होगी काफ़ी और कैपिटल काफ़ी मुश्किल होता है, काफ़ी ज़्यादा उसके लिए इन्वेस्टमेंट दरकार होती है। इसके बरअक्स अगर यही लोग देहात में रहे और खेतों में काम करें तो मतलब आसानी के साथ उनको जॉब मिलेगा और थोड़े से रिसोर्स में उनको जॉब्स मिलेगा और वो पैसा कमाएंगे। तो ये दो बड़ी वजूहात है जिससे जो rural urban migration का जो केस है ये काफ़ी ख़राब हो जाता है। अच्छा ये बात नोट करें कि माइग्रेशन पैटर्न ये भी कम्प्लेक्स है। चार किस्म की माइग्रेशन है। एक ये है कि रूरल एरिया से लोग अर्बन एरिया माइग्रेट होते हैं। दूसरा urban urban migration for example Lahore से लोग कराची मुंतकिल हो जाते हैं। थर्ड ऐसा होता है कि लोग शहरों से निकल कर देहात में आ जाए। चौथा एक गांव से लोग हिजरत करें दूसरे गांव में। लेकिन जो ज़्यादा मशहूर है अहम है वो rural urban migration है। Rural urban migration ये इम्पॉर्टेंट है। एक वजह यह है कि population share of cities is growing. इससे जो शहर है उसकी आबादी में इजाफ़ा हो रहा है। अगरचे ये बात ज़ाहिर है कि जो लोग सिटीज़ में रहते हैं उनके बच्चे बहुत कम होते हैं, उनका फर्टिलिटी रेट कम होता है, लेकिन चूँकि लोग देहात से माइग्रेशन करते हैं इससे सिटीज़ की आबादी में इजाफ़ा होता है। दूसरी अहम वजह यह हो सकती है कि एक एग्लोमरेशन इफ़ेक्ट होता है एग्लोमरेशन इकानमी वहाँ पे फर्म्स होते हैं, उसको देखकर दीगर फर्म्स कारखाने काम शुरू करते हैं और लोग रोज़गार की तलाश में वहाँ चले जाते हैं तो कंज्यूमर्स की आबादी में इजाफ़ा होता है। तो ये दो अहम वजूहात है जिसकी वजह से माइग्रेशन होता है। थर्ड ये बात नोट करें कि rural urban migration ये एक कंटिन्यूस मूवमेंट ऑफ पीपल होता है डेवलपिंग कंट्रीज़ में ओवर शॉर्ट डिस्टेंसेस। और दूसरा एक टर्म्स इस्तेमाल होता है स्टेसिस इन ट्रेडिशनल सोसाइटी। जो ट्रेडिशनल सोसाइटी होते हैं जहाँ पे कारखाने ना हो और दीगर फैसिलिटीज़ ना हो तो वो स्टैटिक होता है, वहाँ पे माइग्रेशन इतना ज़्यादा नहीं होता। तो ये चैप्टर ख़त्म हुआ, इंतहाई आसान है, आप इसको इस लेक्चर को सुन लें और फिर इसके बाद इस।